गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग हिंदी वन में लिंग पढ़ेंगे। लिंग को इंग्लिश में जेंडर कहते हैं। तो चलिए जानते हैं लिंग किसे कहते हैं। बच्चों, यहाँ पे आप लोग कुछ चित्र देख रहे हैं। देखिए, लड़का, बैल, माली, धोबी, राजा, अध्यापक, ये जितने भी शब्द हैं ये पुरुष जाति के हैं, तो इन्हें हम पुल्लिंग शब्द कहते हैं। तो ये जितने भी शब्द हैं ये पुरुष जाति का बोध करा रहे हैं। उसी तरह से आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए, लड़की, गाय, मालिन, धोबिन, रानी, अध्यापिका, ये सब शब्द स्त्री जाति के हैं और ये स्त्रीलिंग शब्द हैं। तो इससे, इन शब्दों से स्त्री जाति का बोध होता है। तो बच्चों, चलिए जानते हैं लिंग किसे कहते हैं। लिंग से पता चलता है कि शब्द पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का। स्त्री या पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द को हम लिंग कहते हैं। तो बच्चों, आपको ये पता चल गया होगा कि जो शब्द हम लोगों को स्त्रीलिंग यानी कि स्त्री या पुरुष जाति के बारे में बताते हों वो लिंग कहलाते हैं। तो हमें शब्दों से ही पता चल जाता है कि वो शब्द स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग। जैसे घर में पापा, तो पापा क्या है? पुल्लिंग। माँ, माँ क्या है? स्त्रीलिंग। बहन स्त्रीलिंग क्योंकि वो एक लड़की है, और भाई पुल्लिंग क्योंकि वो एक लड़का है। तो चलिए बच्चों, ऐसे ही कुछ शब्द हम लोग पढ़ते हैं। आपको मैंने कुछ शब्द दिए हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। लिंग बदलें। यहाँ पे मैंने आप लोगों को दस शब्द दिए हैं, उसे आप अच्छे से पढ़ेंगे और सीखेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। ये देखिए, ये है पुल्लिंग यानी कि जो पुरुष जाति का बोध कराता है। ये है स्त्रीलिंग। आप आगे लिंग के बारे में आगे क्लास में जाएंगे तो और भी विस्तृत रूप से पढ़ेंगे। फ़िलहाल आप लोगों को सिर्फ मैंने जानकारी के लिए लिंग क्या है वो बताया है, पर आप लोग आगे जाएंगे तो और भी पढ़ेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं। शेर, शेर पुल्लिंग है, शेरनी स्त्रीलिंग। मोर, मोरनी। उसी तरह गुड्डा, गुड़िया। दादा, दादी। पिता, माता। लड़का, लड़की।
मामा, मामी, मौसा, मौसी, चिड़ा, चिड़िया, भाई, बहन। तो आइए बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अभ्यास कीजिए। ये आपकी किताब में दिया हुआ है, इसे मैं बना रही हूँ, आप लोग भी अपनी बुक में बनाएंगे। चलिए पढ़ते हैं। सही उत्तर चुनकर सही निशान लगाइए। लड़की शब्द का लिंग है, तो लड़की क्या है? स्त्रीलिंग। राजा शब्द का लिंग है पुल्लिंग। अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग है, अध्यापक यहाँ पुल्लिंग है तो इसका स्त्रीलिंग क्या होगा? अध्यापक या अध्यापिका। अध्यापिका क्या होगा? अध्यापिका। मोरनी शब्द का पुल्लिंग है मोर, मोरनी। तो मोरनी क्या है? स्त्रीलिंग, तो इसका पुल्लिंग क्या होगा? मोर। चित्र से नाम तक रेखा खींचिए। ये देखिए, ये कौन है? ये है स्त्रीलिंग, ये है पुल्लिंग। तो यहाँ देखेंगे नाम दादा, तो दादा क्या हो गया? पुल्लिंग। इसमें करेंगे दादी, स्त्रीलिंग। मोर, मोरनी। उसी तरह से लड़का, लड़की। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सितारों पर नाम लिखिए, नामों को पढ़िए तथा स्त्रीलिंग शब्दों वाले सितारों को चुनकर उसमें रंग भरिए। तो बच्चों, ये जो आपके शब्द दिए हुए हैं यहाँ सितारे में स्टार जो बनी हुई है आपकी, ये सब इनको आप पढ़ेंगे। जो स्त्रीलिंग शब्द होंगे उसमें आप रंग भरेंगे। जैसे मैं बता दूं आप लोगों को, जैसे यहाँ देखिए ये है माँ शब्द, तो माँ क्या हो गई? स्त्रीलिंग, तो इसको आप रंग भरेंगे। ठीक है, उसी प्रकार से आप जितने भी वर्ड्स दिए यहाँ पे, जितने भी शब्द दिए हुए हैं, ये सबको पढ़ेंगे और उसमें रंग भरेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपका होमवर्क है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। पहियों पर लिखे शब्द पढ़िए और हर पहियों को रेखा खींचकर सही कार में लगाइए। तो बच्चों, ये जो पहिए दिए हुए हैं, इस सब के नाम को पढ़ना है और हमें सही कार में लगाना है। देखिए, एक तरफ पुल्लिंग है, ये स्त्रीलिंग है। तो चलिए शुरू करते हैं। चाचा, तो चाचा क्या है? पुरुष जाति का बोध करा रहा है, तो ये पुल्लिंग हो गए। मामी, मामी स्त्री जाति का बोध करा रही है, तो वो स्त्रीलिंग हो गई क्योंकि वो एक लड़की है।
माता, ये भी स्त्रीलिंग। भाई पुल्लिंग, मामा पुल्लिंग, बहन स्त्रीलिंग, चाची स्त्रीलिंग और पिता पुल्लिंग। ये तो समझ में आ गया होगा बच्चों, कौन शब्द स्त्रीलिंग है और कौन शब्द पुल्लिंग। तो चलिए अब हम अब आगे बढ़ चित्र देखिए, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा कीजिए। यहाँ पे आप चित्र देख रहे हैं बच्चों, यहाँ पे एक बच्चा है, एक माँ है और एक पिता है। तो हमें ये जो रिक्त स्थान दिए हुए हैं इनको भरना है। तो चलिए हम लोग भरते हैं। सबसे पहला रिक्त स्थान पढ़ा रही है, पढ़ा रही है तो कौन पढ़ा रही है, पिताजी कि माताजी? माताजी पढ़ा रही है, तो यहाँ हम क्या भरेंगे, माताजी। फिर रिक्त स्थान पढ़ रहे हैं तो कौन पढ़ रहे हैं, पिताजी। उसी तरह से यहाँ भी हम पढ़ेंगे। रिक्त स्थान दिया हुआ का कपड़े धो रहा है, तो कौन कपड़े धो रहा है, तो धोबी। फिर कपड़े सुखा रही है, रिक्त स्थान में धोबिन भरेंगे हम। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। कुछ शब्द सही घर में नहीं रखे, उन्हें चुनकर गलत का निशान लगाइए। यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ एक तरफ पुल्लिंग है, एक तरफ स्त्रीलिंग है। ये जो घर बना है इसमें कुछ शब्द दिए हुए हैं आपके दोनों में, इनको हमको पढ़ना है और देखना है कि सभी नाम सही घर में है या नहीं। जैसे पुल्लिंग है तो उसमें सिर्फ पुरुष जाति का जो शब्द होगा वो होंगे, और स्त्रीलिंग में स्त्री जाति वाले शब्द होंगे। चलिए देखते हैं हम लोग। सबसे पहला है आपका भाई, तो ये पुल्लिंग है। लड़का, ये भी पुल्लिंग है। चिड़िया, ये गलत है, ये स्त्रीलिंग है। मामा ठीक है। शेरनी, ये भी गलत है। गुड्डा सही है। अब स्त्रीलिंग शब्द में आते हैं। आदमी, ये गलत है क्योंकि आदमी ये पुल्लिंग शब्द है, पुरुष जाति वाले शब्द है ना। मामी स्त्रीलिंग, चिड़ा ये भी पुल्लिंग होगा। गुड़िया ये ठीक है स्त्रीलिंग, लड़की, शेर भी पुल्लिंग होगा। तो बच्चों आशा करती हूँ आप लोग सब समझ गए होंगे। स्त्री इस स्त्री और पुरुष जाति का बोध कराने वाले जो शब्द हैं वो लिंग कहलाते हैं। तो कौन शब्द स्त्रीलिंग है, कौन शब्द पुल्लिंग, इससे हम पहचान सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको कोई दिक्कत होगी या कुछ पूछना होगा तो आप मुझसे ऑनलाइन क्लास में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।